Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो हमारा टॉपिक चल रहा है प्रजामंडल आंदोलन। तो मैंने आपको बताया लास्ट वीडियो में कि प्रजामंडल का क्या अर्थ होता है, प्रजा का मंडल अथवा संगठन। तो राजस्थान में प्रजामंडलों में महत्वपूर्ण भूमिका जो है वो निभाई गई थी। यहाँ तक कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जो हैं वो भी ये कहते हैं कि यदि किसी स्थान पर जन आंदोलन कराना है तो वहाँ वह जन आंदोलन तभी आरंभ हो सकता है जब वहाँ की जनता जो है, वहाँ के लोग तैयार हों, ठीक है। और जन आंदोलन के संचालन का दायित्व जो है जनता को दिया गया था यहाँ पर प्रजामंडल आंदोलन के तहत। तो आज हम पढ़ेंगे जैसलमेर प्रजामंडल, जहाँ पर देखिए रघुनाथ सिंह मेहता, सागरमल गोपा, आईदान सिंह ये प्रमुख नेता रहे हैं। याद रखना है रघुनाथ सिंह मेहता, सागरमल गोपा, इनका नाम जो है वो यहाँ पर आएगा। तो ये प्रमुख नेता रहे हैं जैसलमेर प्रजामंडल आंदोलन के। इनका जो है उद्देश्य वही था कि उत्तरदायी शासन की स्थापना करना, जनता की संपूर्ण रूप से भागीदारी होना। 1932 में माहेश्वरी युवक मंडल की स्थापना रघुनाथ सिंह मेहता के द्वारा की जाती है, ठीक है। तो जो ये प्रमुख नेता रहे हैं रघुनाथ सिंह मेहता, इनका जो है इन्होंने स्थापना की माहेश्वरी युवक मंडल की। तो उद्देश्य वही है जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, ठीक है, रियासतों में उत्तरदायी शासन की स्थापना करना। तो इसी वजह से रघुनाथ सिंह को जो है यहाँ की सरकार द्वारा गिरफ्तार कर लिया जाता है और इन पर चले मुकदमे को रघुनाथ सिंह का मुकदमा नामक पुस्तक में सागरमल गोपा ने प्रकाशित किया। तो यहाँ ये क्वेश्चन जो है वो बनता है कि सागरमल गोपा की पुस्तक है रघुनाथ सिंह का मुकदमा, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। और ये जो पुस्तक है किस पर लिखी गई थी? रघुनाथ सिंह पर ही लिखी गई थी। 1940 में सागरमल गोपा ने जैसलमेर में गुंडा राज, ये जो पुस्तक है इसे पूरे जैसलमेर में बंटवा दिया, जिस वजह से वहां के जो शासक हैं जवाहर सिंह, इन्होंने जैसलमेर से इन्हें निष्कासित कर दिया, क्योंकि वो भी नहीं चाहते थे कि जैसलमेर में उनका जो शासन है वो समाप्त हो। तो यहाँ पर जो कि जागृति उत्पन्न कर दे लोगों में, ऐसी पुस्तक जो है ये बंटवाते हैं सागरमल गोपा। तो बुकें जो हैं वो कौन-कौन सी हैं? एक तो है रघुनाथ सिंह का मुकदमा और दूसरी है जैसलमेर में गुंडाराज। किसकी है? सागरमल गोपा की है।
1941 में पिता की मौत पर ये वापस लौटते हैं, इनको तो निकाल देता है जवाहर सिंह, क्योंकि वहाँ का शासक जो है वो नहीं चाहता था कि यहाँ पर जो है जागरूकता आए और इस वजह से ये निकल जाते हैं, लेकिन इनके पिता की हो जाती है मौत, तो उसके बाद ये वापस लौटते हैं और वो भी यहाँ की सरकार से मंजूरी लेकर वापस आते हैं, लेकिन फिर भी इनको गिरफ्तार कर लिया जाता है और यहीं से इनको यातनाएँ देनी स्टार्ट हो जाती हैं। 19 जून 1942 को इन्हें छह वर्ष की सजा होती है और यहाँ का जो थानेदार है गुमान सिंह, इनके ऊपर बहुत सारे अत्याचार करता है। यहाँ तक कि गोपा जी को 3 अप्रैल को जिंदा जला दिया जाता है, जिस वजह से नेक्स्ट डे जो है इनकी मृत्यु हो जाती है। सरकार द्वारा गोपाल स्वरूप पाठक को जाँच समिति नियुक्त किया जाता है, जाँच अधिकारी नियुक्त किया जाता है। तो अब देखिए जो ये जाँच अधिकारी है वो भी किसके द्वारा नियुक्त किया गया है, सरकार के द्वारा नियुक्त किया गया है। और सरकार को पहले से ही जो गोपा जी हैं जो वो पसंद नहीं थे, तो ये क्या करेंगे, जाँच में बता देते हैं कि इसने तो आत्महत्या की थी। ठीक है, नेहरू जी की ओर से व्यास जी को अब नियुक्त किया जाता है और 15 दिसंबर 1945 को जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना हो जाती है और इसकी स्थापना जो है मीठा लाल व्यास द्वारा जोधपुर में होती है। याद रखना है, जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना मीठा लाल व्यास द्वारा होती है। और देखिए इससे पहले जो है वो कितनी सारी यातनाएँ जो है वो सहन की गई थी नेताओं द्वारा। जैसे ही जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना होती है तो कुछ जो नकारात्मक पक्ष जो है वो भी सामने देखने को मिलते हैं। कुछ सामंती जो तत्व होते हैं वो जैसलमेर राज्य लोक परिषद का गठन जो है वह करते हैं ताकि ये असफल हो जाए, लेकिन फिर भी जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना हो जाती है। नेक्स्ट देखिए बूंदी प्रजामंडल। तो यहाँ पर तो आपको एक ही लाइन याद रखनी है कि इनकी स्थापना जो है बूंदी प्रजामंडल की करते हैं कांतिलाल, ठीक है, इसकी अध्यक्षता करते हैं और 1931 में बूंदी प्रजामंडल की स्थापना होती है। अगला है कोटा प्रजामंडल। तो कोटा प्रजामंडल, कोटा जो है वो किसमें आता है, हाड़ौती क्षेत्र में आता है। तो 1934 ईस्वी में हाड़ौती प्रजामंडल की स्थापना होती है पंडित नैनूराम शर्मा के द्वारा। वहीं पर उन्नीस ईस्वी में देखिए कोटा राज्य प्रजामंडल की स्थापना की जाती है और यहाँ पर भी पंडित नैनूराम शर्मा द्वारा की जाती है। तो नाम जो है वो एक ही है, पंडित नैनूराम शर्मा जो है वो याद रखिएगा। और इनके साथ जो है वो अभिन्न हरि, इनका नाम भी देखिए कई बार पूछा गया है एग्जाम में, चार ऑप्शन में पंडित नैनूराम शर्मा जो है वो नहीं दिया गया था, पूछा गया था कि कोटा राज्य प्रजामंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई, तो अब आपको याद रखना था अभिन्न हरि, तो दोनों नाम आपको याद रखने हैं। 1941 में पंडित नैनूराम शर्मा की हत्या कर दी जाती है और यहाँ पर जो पहला अधिवेशन, पहला सम्मेलन जो होता है वह 1941 में मांगरोल 12 में संपन्न होता है। तो ये जो एक दो लाइनें हैं ये आप इनके बारे में याद रखेंगे।
नेक्स्ट बीकानेर प्रजामंडल जिसकी स्थापना करते हैं वैद्य मघाराम, ठीक है। बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना कौन कर रहे हैं? वैद्य मघाराम, 1936 में कलकत्ता में। 1942 में वहीं वकील रघुवर दयाल गोयल बीकानेर राज्य प्रजा परिषद की स्थापना करते हैं। यहाँ पर ये वाली लाइन जो है वो आप लोग याद रखेंगे कि कलकत्ता में बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना होती है 1936 में वैद्य मघाराम के द्वारा। करौली प्रजामंडल अप्रैल उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिलोकचंद माथुर के द्वारा की जाती है। इनका ये नाम जो है वो इम्पोर्टेंट है। यहाँ चिरंजी लाल शर्मा भी हैं, कुंवर मदन सिंह हैं, जिनके द्वारा करौली प्रजामंडल की स्थापना होती है। लेकिन त्रिलोकचंद माथुर जो हैं ये इम्पोर्टेंट हैं करौली प्रजामंडल के संबंध में। 1946 ईस्वी में चिरंजी लाल शर्मा जो हैं अध्यक्ष बनते हैं। नेक्स्ट देखिए तो थोड़ी थोड़ी सी लाइनें जो हैं वो आपको लर्न करनी है। अलवर प्रजामंडल इन, इसकी स्थापना करते हैं 1938 में पंडित हरि नारायण शर्मा और कुंज बिहारी मोदी, ठीक है। यहाँ पर मैंने अंडरलाइन की है पंडित हरि नारायण शर्मा, जो कि यहाँ पर इम्पोर्टेंट रोल अदा करते हैं अलवर प्रजामंडल में। 1944 में पहला अधिवेशन होता है भवानी शर्मा की अध्यक्षता में। तो मैंने लास्ट वीडियो में यही चीज आपको बताई थी कि जो प्रजामंडल है वहां पर याद रखना है कि एक तो स्थापनकर्ता कौन है, दूसरा पहला अधिवेशन कब हुआ था और किसकी अध्यक्षता में हुआ था, ये याद रखिएगा। तो याद रखना अलवर प्रजामंडल जो है 1938 में पंडित हरि नारायण शर्मा द्वारा इसकी स्थापना की जाती है। पहला अधिवेशन 1944 में होता है भवानी शर्मा की अध्यक्षता में। धौलपुर प्रजामंडल 1938 में कृष्ण दत्त पालीवाल, ज्वाला प्रसाद जिज्ञासु और जौहरी इनके द्वारा होती है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट शब्द है ज्वाला प्रसाद जिज्ञासु, ये नाम इंपॉर्टेंट है। इन नेताओं की प्रसिद्धि के कारण इनमें से जिज्ञासु जी व जौहरी जो है वो गिरफ्तार हो जाते हैं और जिसके विरोध में 11 अप्रैल 1947 को तसीमो गांव में ये विरोध होता है। अंग्रेज सैनिकों द्वारा गोलीबारी की जाती है और यहाँ पर पंचम सिंह कुशवाहा, चित्तर सिंह परमार जो है वो शहीद हो जाते हैं। और इसी वजह से इस कांड को हम तसीमो हत्याकांड के नाम से जानते हैं। कहाँ होता है? तसीमो गांव में होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो शहीद होते हैं उनके नाम याद रखिए, पंचम सिंह कुशवाहा और चित्तर सिंह परमार। नेक्स्ट देखिए भरतपुर प्रजामंडल 1938 में स्थापना होती है। रेवाड़ी में जुगल किशोर चतुर्वेदी के घर गोपीलाल यादव अध्यक्ष, किशन लाल जोशी, ठाकुर देसराज, मास्टर आदित्य इंद्र आदि। तो ये कुछ नेता जो हैं वो शामिल हैं इसमें। और यहाँ पर भरतपुर प्रजामंडल के बारे में याद रखिएगा, किशन लाल जोशी का नाम जो है वह आता है। 1938 ईस्वी में भरतपुर प्रजामंडल की स्थापना करते हैं।
शाहपुरा प्रजामंडल 1938 में ही रमेश चंद ओझा के द्वारा व लालूराम व्यास के द्वारा, ठीक है। तो शाहपुरा प्रजामंडल की स्थापना होती है 1938 ईस्वी में। नेक्स्ट देखिए सिरोही प्रजामंडल। तो देखिए मेवाड़ प्रजामंडल, मारवाड़ प्रजामंडल, जयपुर प्रजामंडल, इन तीनों के बारे में तो डिटेल में जो है वो मैंने इसलिए बताई आपको क्योंकि यहाँ से प्रश्न जो है वो हालाँकि अभी आया तो नहीं है, केवल यही पूछा गया है कि इसकी स्थापना कब हुई थी, अध्यक्ष कौन थे, कब की गई थी, है ना, और वो बुक्स के नाम जो है वो पूछ लिए जाएँ, लेकिन और भी चीजें जो है वो पूछी जा सकती हैं, इस वजह से मैंने आपको वो डिटेल में बताई थी। तो सिरोही प्रजामंडल जो है उन्नीस सौ उनतालीस में गोकुल भाई भट्ट ने स्थापना की बम्बई में। प्रतापगढ़ प्रजामंडल जो है इसकी स्थापना 1945 में चुन्नी लाल और अमृतलाल के द्वारा की जाती है। अमृतलाल का नाम प्रतापगढ़ प्रजामंडल में याद रखना है। डूंगरपुर प्रजामंडल जो है भोगीलाल पांडे के द्वारा की जाती है 1944 ईस्वी में। वहीं बांसवाड़ा प्रजामंडल की स्थापना भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी के द्वारा 1945 में की जाती है। नेक्स्ट देखिए झालावाड़ प्रजामंडल, इसकी स्थापना 22 नवंबर 1946 में की जाती है। मांगीलाल भव्य जो है यहाँ अध्यक्ष बनते हैं और यह राजस्थान का अंतिम प्रजामंडल था। तो ये लाइन जो है वो इम्पोर्टेंट है, पूछी जा सकती है एग्जाम में कि जो राजस्थान का अंतिम प्रजामंडल कौन सा है, झालावाड़ प्रजामंडल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, जहां हम राजस्थान का एकीकरण पढ़ेंगे। Thank you.